इस टुटोरियल में हम ये question solve करेंगे which says examine whether x plus 2 is a factor of x cube plus 3 x square plus 5 x plus 6 and of 2 x plus 4 यानि कि हमें ये find out करना है कि x plus 2 क्या इस polynomial का factor है और क्या ये इस polynomial का भी factor है तो इसको solve करने के लिए हमें factor theorem यूज करनी है अगर factor theorem आपको नहीं पता तो मैं आपको एक बार quickly यहाँ पे explain कर दूँगा बट फिर भी recommended ये है कि जो link मैंने top right corner में दिया है उसको आप जरूर देख लेना अब factor theorem के accordingly मैं कोई भी एक polynomial जिसकी degree greater than or equal to 1 हो जैसे इसमें इसकी degree क्या है 3 इसमें इसकी degree क्या है 1 उसको अगर मैं x minus a से अगर divide करूँ तो अगर मेरा remainder remainder कितना होगा pa remainder pa क्यों होगा ये अगर आपको remainder theorem याद हो तो उसके accordingly किसी भी polynomial को अगर x minus a से divide करें तो remainder मेंशा क्या होता है pa ये थुरम भी अगर नहीं आ तो top right corner में link दे रहा हूँ उसको देख लेना अगर remainder 0 हो तो x minus a इसका factor होता है ठीक है अब a कैसे निकालते है a निकालने के लिए हम लोग क्या करते है कि हमें जैसे x plus 2 दिया गया है इसको हम 0 के पराबर equate करके x की जो value होती है उसी को ही a मानते है कैसे मैं ये भी बतायता हूँ जैसे x plus 2 को मैं x minus minus 2 लिख सकता हूँ इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ x minus minus 2 तो ये इस तरह का हो गया x minus a तो ये मेरा हो गया a simple सा तरीका है कि इसको 0 के बराबर करो तो हमें a मिल जाएगा जो x की value हो वही a की value हो तो अब हम इसको solve करते है let px is equal to तो ये polynomial यहां लिख लेते हैं और जिससे divide करना है उसको हम बोल देते हैं gx और वो कितना है x plus 2 ठीक है now x plus 2 को अगर मैं 0 के बराबर लिखूँ तो x मेरे पास कितना आ जाता है minus 2 now all I need to check is कि x is equal to minus 2 के लिए इसकी value क्या है this implies p minus 2 is equal to यहां डालो minus 2 minus 2 cube x की जगा minus 2 आ गया plus 3 into minus 2 square plus 5 into minus 2 plus 6 इसको open करते है तो यह हो गया minus 8 plus 12 minus 10 plus 6 minus 18 plus 18 answer आ गया 0 remainder 0 आ गया p a 0 आ गया this means x plus 2 is a factor of this polynomial तो यह तो हो गया true अब दूसरे के लिए भी check कर लेते हैं अब इस case में हमारे पास p x कितना है 2 x plus 4 तो इसको भी हमें p minus 2 पे check करना है तो कर लो इसको p minus 2 पे check तो 2 into minus 2 plus 4 minus 4 plus 4 which is equal to 0 अब इसको जरूरी नहीं है कि आप हमेशा ऐसे ही करो यह तो ठीक है factor थिरों हमने use कर ली कि अगर p a 0 हुआ तो x plus 2 इसका factor होगा this is right लेकिन इसको अगर आप ढंक से देखो तो इन दोनों में 2 वैसे ही common है और अंदर कितना बज जाएगा x plus 2 तो यह तो सीधा सीधा ही देख जाता है कि x plus 2 इसका factor है right so that's it from this tutorial keep watching Mathemafia जजएब कि अढ़िएब आप है चूछाब अब़िएगा